जय हिंद दोस्तों, welcome to ias with harimohan and institute for analytical studies. दोस्तों, इस समय पर जिस तरीके से सिचुएशंस Manipur से चली आ रही हैं, वायलेंट सिचुएशंस हैं, खतरनाक लेवल की सिचुएशंस हैं, और सोच कर देखिए हमारी सरकार चुप बैठी हुई है। कोई तो रीजन होगा, सोचिए, कोई तो रीजन होगा कि हमारी सरकार चुप बैठी हुई है यार। मतलब आप सोचिए, वहां पर बंगाल के अंदर, सॉरी Manipur के अंदर जिस तरीके से दो लड़कियों को या दो लेडीज को बिना कपड़ों के परेड करवाई गई, पुलिस के ऊपर आरोप है कि उन्होंने सपोर्ट किया, Meitei के ऊपर आरोप है कि वो कम्युनिटी जो है वो कुकीज के ऊपर प्रोटेस्ट मतलब प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। तो ये जो वायलेंस एकदम से क्रिएट हुआ, उस वायलेंस में सरकार सोच कर देखिए कितना दबाव में होगी कि दो से ढाई महीने हो चुके हैं इस पूरे मामले को, आज तक सरकार की तरफ से कोई खास या इंपॉर्टेंट बयान नहीं आया। प्रधानमंत्री महोदय की तरफ से बयान आया, वो भी एक इस तरीके का बयान है कि शांति बनाए रखो या एक जिसे कहते हैं मामले से थोड़ा साइड में हटते हुए। कारण क्या है कि ये सारा मामला उलझा हुआ नजर आ रहा है और पूरी सिचुएशन जो है वो कहीं ना कहीं इंडिया के अगेंस्ट या यूं कहें Manipur के अंदर बीजेपी के अगेंस्ट दिखाई दे रही है। क्या सच में ये सिचुएशन बीजेपी के अगेंस्ट है या ये सिचुएशन इंडिया के अगेंस्ट है? कोई तो एक रीजन होगा जिसके ऊपर बात बनती है। हम सोच के देखें तो अलग ही कहानी नजर आती है। मैंने बहुत टाइम से इस पर कोई खास सी वीडियो नहीं बनाई, उसके पीछे का रीजन यही है कि दोस्तों इसके इस टॉपिक पे बोलने के लिए एक किस डायरेक्शन में मामला जा रहा है मुझे वो समझना जरूरी था। अब मेरे दिमाग में पिक्चर क्लियर हो चुकी, काफी हद तक क्लियर है कि मामला कहीं और है, कहानी कुछ और है, सिचुएशन कहीं और जा रही है। आप कहोगे मैं बार-बार हर चीज को जियोपॉलिटिक्स से जोड़ सक-, जोड़ देता हूं। देखिए, जब आप एक ग्लोबल विलेज की बात कर रहे होते हैं, जब आप ग्लोबलाइजेशन की बात कर रहे होते हैं, जब आप दुनिया के अंदर बैठे हुए हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट सिग्नल, मतलब जिसे कहते हैं कि एक बहुत स्ट्रेटेजिक लोकेशन के ऊपर आप प्रेजेंट हैं, बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं, दुनिया के अंदर आपके नाम का डंका बज रहा है, तो इतना समझ लीजिए कि जो दुनिया आपके सामने बोलने की हिम्मत नहीं कर पा रही वो आज नहीं तो कल, या यूं कहें वो साइड बाय साइड आपकी जड़ों को खोदने में लगी होगी, इतना समझ लीजिएगा। ये दुनिया है, इस दुनिया के अंदर, इस जियोपॉलिटिक्स में कोई किसी का दोस्त नहीं होता और कोई किसी का परमानेंट दोस्त नहीं है और कोई किसी का परमानेंट दुश्मन नहीं है।
अगर कोई चीज परमानेंट है तो वो है सिर्फ और सिर्फ strategic interests of a country. यहां Manipur की जो सिचुएशन है ये एक परफेक्ट एग्जाम्पल है डोमेस्टिक और जियोपॉलिटिकल इश्यूज जब आपस में मिक्सअप हो जाते हैं उसका। हालांकि मैं इस चीज के अंदर सी ए ए, एन आर सी से लेकर किसान आंदोलन से लेकर वो सारे मामले भी देखता हूं, लेकिन इस मामले का डिस्कशन तो बनता है, डिबेट तो बनती है, प्रॉपर इसका जो है हमारे को एनालिसिस करना चाहिए इस टाइम पर, क्योंकि सिचुएशन एक अलग डायमेंशन ले चुकी है और सरकार जो इस वायलेंस को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है वो अब खबर आ चुकी है कि आनी शुरू हो गई है कि जो मतलब भारत सरकार इस वायलेंस को कंट्रोल कर रही है, लेकिन मिजोरम के अंदर भी इस कलेश की आग फैल चुकी है। तो मामला क्या है वो थोड़ा समझते हैं। मामला क्या है वो समझिए। असलियत में हाई कोर्ट का एक ऑर्डर पास होता है, मैं बहुत ज्यादा डेट्स और फैक्ट्स के फॉर्म में अभी नहीं जा पा रहा, मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि एक सिंपल जुडिशियल ऑर्डर पास होता है। उस ऑर्डर में कहा गया, जिसमें Meitei के फॉर्म में जो सपोर्ट में एक जुडिशियल ऑर्डर पास हुआ कि हाँ इन्हें भी एसटी का दर्जा दिया जा सकता है। सिंपल फिलॉसफी, मतलब सिंपल पार्ट है कि भाई कोर्ट के ऑर्डर पास होते रहते हैं। अब यहां मैं इस चीज को बना चुका हूं कि Manipur तो एक झांकी है, पूरा इंडिया बाकी है। ये वीडियो मैं बना चुका हूं, उस वीडियो में आपको साफ नजर आएगा कि मैं कह रहा हूं कि ये जो एसटी रिजर्वेशन का मामला है ये इंडिया का एक सुलगता हुआ मुद्दा है, और वो सिर्फ और सिर्फ Manipur के मामले में नहीं, वो हिंदुस्तान के हर मामले में देखोगे तो हर जगह पर कहीं ना कहीं रिजर्वेशन के ऊपर कलेश है, लड़ाई है, जूतम पैजारी चल रही है, संघर्ष चल रहा है, लगातार चल रहा है, और अलग-अलग ग्रुप्स एक दूसरे से कॉन्फ्लिक्ट में आए हुए हैं, अलग-अलग ग्रुप्स एक दूसरे से भिड़े हुए हैं, उनके कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं। हालांकि मैं रिजर्वेशन के पक्ष में हूं, लेकिन उस रिजर्वेशन में एक रिफॉर्म होना जरूरी है। ये चीज मैं बता चुका हूं कि एक आदमी एक पर्टिकुलर लेवल पे जाकर अगर पहुंच जाता है और वो एक लाइफ का स्टेटस और रेप्यूटेशन अचीव कर लेता है, तो इसका सीधा मतलब ये है कि उसको वो रिजर्वेशन नहीं मिलना चाहिए, उसकी जगह वो रिजर्वेशन उसी कैटेगरी के किसी उस इंसान को मिले जिसके पूरे खानदान को आजादी के बाद आज तक कोई रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिला। वरना इसमें एक ऐसी स्ट्रांग क्रीमी लेयर क्रिएट हो चुकी है जिसकी वजह से जो रिजर्व्ड कैटेगरी है उसका एक सेक्शन जिसे आज तक फायदा नहीं मिला उसको फायदा मिल भी नहीं पा रहा। और मजे की बात यह है कि जो कैटेगरी है, जो मतलब ग्रुप्स या जिन लोगों को इस स्पेशल कैटेगरी का या रिजर्वेशन का फायदा मिल चुका है, उस शेड्यूल्स के शेड्यूल्स और ओबीसी या एस सी एस टी के अंदर जो भी एक कैटेगरी का फायदा मिल चुका है, वो लोग असलियत में राजनीति इस मामले में कर रहे हैं। मेरा ये पूरा ओपिनियन है, हो सकता है इसमें कोई बुरा बुरा भी मान जाए, लेकिन रियलिटी है। तीन पीढ़ियों तक अगर कोई रिजर्वेशन का फायदा लेके उसी रिजर्वेशन को अपनी चौथी पीढ़ी के लिए बचा के रखना चाहता है और मन ही मन कहता है कि मेरी जाति वाले बाढ़ में जाए, और बाहर जाके उनको समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हारे पिछड़ेपन का जो मेन कारण है वो अपर कास्ट है, ना कि हम। यानी जो अपर कास्ट है उसको गालियां बको, उससे लड़ो, क्योंकि तुम्हारी बुराई, तुम्हारी जो कमजोरी है या तुम जो पिछड़े हो, तुम्हारा सबसे बड़ा कारण ये अपर कास्ट है, और अपर कास्ट में भी ब्राह्मण है, ब्राह्मणिकल जो सिस्टम है वो है। अब आप अंदाजा लगाकर देखिए सबसे मेन बात क्या है, यहां रिजर्वेशन के मुद्दे ने एक पूरा स्टेट सुलगा दिया। रिजर्वेशन के मुद्दे ने पूरे का पूरा स्टेट जो है उसे सुलगा दिया है, और वो स्टेट दो महीने से जल रहा है, क्योंकि एक पार्टी को लग रहा है कि उसके जो रिजर्वेशन के अंदर उसके जो बेनिफिट्स हैं वो मारे जाएंगे, और दूसरा कह रहा है मेरे को मिलने चाहिए। प्रॉब्लम यहां पर यही है कि उस रिजर्वेशन का बेनिफिट इवन स्टेट में भी रिजर्वेशन के बेनिफिट की अगर बात की जाए तो जो Kuki कम्युनिटी है उसके अंदर भी अगर आप उठाकर देखेंगे तो रिजर्वेशन के बेनिफिट के मामले में कुकीज को भी एक दस पंद्रह मतलब कुछ ही फैमिलीज ऐसी होंगी, कुछ सौ डेढ़ सौ दो सौ पांच सौ हजार दो हजार, जो कि रिजर्वेशन का बार बार फायदा उठा रही हो। बाकी उन लोगों को किसी तरीके का फायदा नहीं है, बस डरा दिया गया कि तुम्हारा भविष्य खतरे में। और जो Meitei है उनको ये भड़का दिया गया कि तुम पिछड़े इसलिए रह गए क्योंकि तुम्हारी जो राइट्स हैं वो कमजोर हो रखे हैं और कम राइट्स जो है वो Kuki वाले ले जाते हैं और इसलिए लड़ो। शुक्र मनाने वाली बात नहीं है कि शुक्र मनाने की बात है कि इस पूरी लड़ाई के अंदर नागा नहीं कूदे, क्योंकि अगर वो नागा कूद जाते तो वहां पर एक बहुत तगड़े वाला मैस क्रिएट होता, और वो मैस इस हद तक क्रिएट होता कि उसको संभालने वाला शायद ही कोई होता। और दोबारा से 20 साल पहले वाली जो इंसर्जेंसी है वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर फैल चुकी होती। खैर, अब इसका अगला पार्ट, अगला part S C S T reservation, यानी ये जो मामला था ये टोटली एक डोमेस्टिक मामला था, या सबसे पहला तो मामला ये जुडिशरी से जुड़ा हुआ था। अब ये मामला जुडिशरी से जुड़ा हुआ था, लेकिन जुडिशियल मामलों को पॉलिटिकल बनाते हुए देर नहीं लगती। अब ये मामला हो गया पॉलिटिकल, यानी अलग अलग ग्रुप्स जो हैं वो अपनी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने लग गए। हर कोई अपनी जीत और दूसरे को हारते हुए दिखाना चाहता था। नतीजा उसका ये हुआ, इसमें देखो मैं किसी भी पार्टी का नाम नहीं ले सकता, लोकल लीडरशिप यहां पर अलग ही खेल खेल रही होती है, उन्हें देश या उन्हें पार्टी से कोई मतलब नहीं होता। जो लोकल लीडर ग्राउंड लेवल पर खड़ा होता है उसे सिर्फ और सिर्फ एक चीज से मतलब होता है कि उसका वोट बैंक उसके साथ खड़ा है या खिसक रहा है।
बॉटम लाइन समझ लीजिए, उसका वोट बैंक, उस इंसान का वोट बैंक उसके साथ खड़ा है या उस नेता के हाथ से खिसक गया है। नेता वैसा ही बिहेव करेगा जैसा ग्राउंड लेवल लीडरशिप को, ग्राउंड लेवल पर सिचुएशंस होंगी। उसे बहुत ज्यादा सा जो <clears throat> high command है उससे कोई लेना देना, खास लेना देना नहीं होता जो जेन्युइन नेता होता है। भाई जो पार्टी की कृपा से चल रहे होते हैं उनकी तो बात ही अलग है, लेकिन जो जेन्युइन नेता होता है वो पार्टी हाईकमान से अगेंस्ट जाकर अपने डिसीजंस लेकर और अपनी पॉलिटिक्स को बचाने की कोशिश कर रहा होता है। उसकी सबसे पहली प्रायोरिटी ये है अपनी पॉलिटिक्स को बचाना, चाहे कैसे भी कर। यानी वहां पर लोकल लेवल पॉलिटिक्स जो है वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा डोमिनेट होती चली गई और यहां से जो कॉन्फ्लिक्ट था, जो क्राइसिस था, वो और ज्यादा बढ़ता हुआ सा नजर आया। अब मुझे नजर आता है 2024। 2024 में इलेक्शन है। अच्छा, इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर जो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है, जो क्राइसिस क्रिएट हो रहा है, इसका नेक्स्ट लेवल यहां पर यह है, एक तरफ मतलब जो कॉन्फ्लिक्ट है कि 2024 के अंदर जनरल इलेक्शंस लड़े जाने, इस जनरल इलेक्शंस के अंदर कैसे भी करके आग लगाओ और सरकार को बदनाम करो, ये इस समय मतलब देखिए इस समय पर ये आर पार की लड़ाई विपक्ष के लिए हो चुकी है। विपक्ष की प्रॉब्लम को समझिए, वो अपनी ब्रांडिंग नहीं कर रहा है, वो अपना नया नाम रख रहा है, नया आइडिया रखने की कोशिश कर रहा है, नई तरीके से अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहा है। उसके पीछे का लॉजिक कहो, उसके पीछे का रीजन कहो, वो यही है कि वो अपनी एग्जिस्टेंस की लड़ाई को लड़ रहा है कि अगर यहां ये वाली जो ये वाली जो इलेक्शंस हैं, अगर ये लोग हार गए, यानी अपोजिशन खासकर कांग्रेस, अगर ये वाला इलेक्शन हार गई और सत्ता से बाहर हो गई तो कांग्रेस पर से गांधी परिवार जो है वो गायब सा होता हुआ नजर आएगा, गांधी परिवार की एग्जिस्टेंस खतरे में आती हुई नजर आएगी। सो कॉल्ड गांधी परिवार जो है वो सो कॉल्ड गांधी परिवार की एग्जिस्टेंस खतरे में आती हुई नजर आएगी। राहुल गांधी सिचुएशंस को आउट ऑफ कंट्रोल देखते हुए नजर आएंगे और यकीन मानिए हो सकता है इस परिवार को भारत की राजनीति या भारत से भारत छोड़कर जाना पड़ जाए, जिस परिस्थिति में इस समय पर ये लोग हैं। अगर ये नहीं जीते तो मेरा एक आरोप इस अपोजिशन पर भी है जो इस मुद्दे को बनाए रखना चाहता है ताकि उस स्टेट के अंदर भले एक या दो सीटें लोकसभा की हैं, लोकसभा की हैं, तो उसके अंदर उनकी पोजीशन मजबूत हो और जो कम्युनिटी मजबूती के साथ बीजेपी के साथ खड़ी हुई है वो कम्युनिटी टूट फूट हो, उस कम्युनिटी में टूट फूट हो और कैसे भी करके बीजेपी जो है वहां पर हारे। एक चीज, अब ऐसी सिचुएशन में मैं ये कहूं कि बीजेपी दूध धुली है तो समझ लीजिएगा बीजेपी भी दूध धुली नहीं है, बीजेपी की अपनी मजबूरी है और यही कारण है कि इस सिचुएशन में वो बोल नहीं पा रही है।
क्यों? क्योंकि सीधी सी बात यह है कि अगर एक पक्ष ले लेते हैं और प्रॉब्लम देखो कई बार क्या होता है, दोनों पक्ष अपनी जगह सही होते हैं और दोनों पक्षों में बहुत सारी गलतियां होती हैं हर, लेकिन समस्या क्या है, अपने कपड़े अच्छे हैं और दूसरे के दाग हैं। हम तो परफेक्ट हैं और दूसरा दागी है। इशारा हमेशा दूसरे के ऊपर करवाया जाता है और अपने दाग छिपाए जाते हैं। इस समय पर सभी पार्टियां यही ड्रामा कर रही हैं, ये आप पिछले कुछ टाइम पर देख सकते हैं। ये सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टियां इस टाइम पर Manipur, जो अपोजिशन है वो Manipur का शोर मचा रहा है। लेकिन, लेकिन अगर खुले तौर पर देखा जाए कि Manipur के शोर के अंदर बांग्ला, ये बंगाल के अंदर जब जिस तरीके से एक औरत के कपड़े फाड़े गए, वो वीडियो बीजेपी वालों की तरफ से आई, उसे वायरल किया गया, लेकिन उसके ऊपर विपक्ष मुंह में दही जमाए बैठा है, कुछ नहीं बोलने को तैयार। इसी तरीके से बिहार के अंदर दलित समाज के ऊपर जो अत्याचार होते हैं और उसी तरीके से यू, अ, क्या नाम है, अ, छत्तीसगढ़ के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही है, राजस्थान के अंदर अभी मंत्री जी हटाए गए हैं और वो मंत्री जी जो हटाए गए हैं उनके पीछे का लॉजिक ही ये है कि सरकार जो है उससे इतनी नाराज हुई क्योंकि मंत्री जी ने सरकार को आईना दिखाने का काम किया। अब आप अंदाजा लगाकर देखिए कि कांग्रेस राज में जहां पर या गैर बीजेपी शासित राज्यों में अगर कुछ हो रहा है तो बीजेपी वहां उस मामले को चुपचाप दबा दिया जाता है और अगर बीजेपी के मामले में हुआ तो उखाड़ दिया जाता, उसको उड़ा दिया जाता है। मैं महिलाओं के खिलाफ विरुद्ध जो भी अपराध होगा उसके विरोध में हूं। भाई मेरे घर में भी महिलाएं हैं, उनकी भी, हम भी ये मानकर चलने की कोशिश करेंगे या हम भी ये मानकर चलते हैं कि उनके प्रति भी, उनका भी एक अधिकार, उनका भी सम्मान समा-, समाज में हो और उनका सम्मान तभी होगा जब हम सबको बराबर मानेंगे। लेकिन समस्या यहां पर यह है कि मेरी घर की जो महिला है वो तो पवित्र है और बाकी सारी अपवित्र है, बाकियों को तो सबको हमारे बिस्तर की मौज बनाए और हम अपनी महिलाओं को तो मंदिर की देवी बनाए। ऐसी मानसिकता वाले लोग जो हैं वो आपको कांड करते हुए नजर आएंगे। लेकिन, लेकिन, लेकिन जिसमें फायदा, राजनीतिक फायदा उठाने वाले जो लोग हैं वो यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक फायदे के चलते एक घटना को, अ, सतयुगी और दूसरी घटना को कलयुगी बताएंगे। एक घटना को बहुत ही ऐसे कहेंगे कि उससे ज्यादा परफेक्ट कोई काम नहीं था, या उसे चुपचाप इग्नोर कर देंगे या गायब कर देंगे, और दूसरी घटना को शोर मचाएंगे। असलियत में कलेश हर जगह पर यही है। तो यहां पर वायलेंस अगेंस्ट वुमेन है, okay, violence against women of a particular community, mainly Kuki community का। अच्छा, यहां एक बात देखने वाली है कि पहले मैतीज ने रिवोल्ट नहीं किया, पहले कुकीज ने किया। उस मतलब मैं वायलेंस कुकीज ने की, उसके बाद मैतीज का जो रिस्पॉन्स है वो स्वाभाविक सी बात है, और जब वो आया तो अब कहीं ना कहीं विक्टिम कार्ड खेला जा रहा। अब यहां दोनों पक्षों को समझना चाहिए था कि इस मामले का जो निवारण है वो शांति से बैठकर हो जाए, लेकिन रिजर्वेशन हिंदुस्तान में एक ऐसा मुद्दा है जिसमें जिसको मिला हुआ है वो उस पे किसी तरीके का ना तो कोई बदलाव चाहता और ना ही किसी तरीके की कोई बात करना चाहता।
और सरकारें भी इस मामले के अंदर बच के निकलने की कोशिश करती हैं क्योंकि इन कास्ट्स का एक सिग्निफिकेंट वोट बैंक है और जब जब यहां पर ये लड़ रही होती है तो ऐसी सिचुएशन के अंदर बहुत ही खतरनाक मामले आ जाते हैं। अब यहां से एक नेक्स्ट लेवल देखो, अब यहां एक तो हो गया पॉलिटिकल लेवल जो मैंने आपको बताया, यानी जुडिशियल मैटर से पॉलिटिकल मैटर। यहां पर एक सोशल कॉन्फ्लिक्ट भी है और सोशल कॉन्फ्लिक्ट यहां पर यह होता है कि आप इससे अंदाजा लगाकर देखिए, मामला कुछ और है और उसे एससी एसटी बना दो और एक पर्टिकुलर जो जनरल कैटेगरी का बंदा है उसे दबा फंसा के खड़ा कर दो। करता ये एक आधा आदमी है, करता ये काम एक आधा आदमी है, कलेश हर किसी के नाम पे होता है। करता एक आधा आदमी है और कलेश हर किस, मतलब नाम जो है वो सब किसी का आता है। यहां पर यही प्रॉब्लम है। सोशल कॉन्फ्लिक्ट क्या, नॉर्मली आप देखिए ग्राउंड लेवल पर सोसाइटी में अक्सर ऐसा होता है। इवन के एससी एसटी एक्ट एक बहुत ही एट्रोसिटीज जो है अगर एससी एसटी कम्युनिटी में हो पर हो रही है उससे बचाने के लिए एससी एसटी एक्ट बनाया गया, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम को समझिए, प्रॉब्लम उस एससी एसटी एक्ट के मिसयूज की है। मिसयूज इस तरीके से किया जाता है कि उसको सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है जनरल कैटेगरी के किसी भी बंदे से अपनी पर्सनल दुश्मनी निकालने के लिए। अंदाजा लगाकर देखिए, मैं जब दिल्ली में था तो मेरे ऊपर एससी एसटी एक्ट लगाने की दो बार कोशिश की गई। वो एक अलग मैटर है कि वहां पर जो एक एक जगह पर जो मतलब क्या नाम है, आ, जब मेरे ऊपर एससी एसटी एक्ट एक बार लग रहा था तो किस्मत की बात है, मेरा ही एक स्टूडेंट जिसे मैंने बहुत मेहनत से पढ़ाया, वो उस समय पर वहां पर जो है एएसआई लगा हुआ था और उसने बहुत बढ़िया तरीके से, और वो दलित समाज से ही था और वो इस चीज में सपोर्ट कर रहा था। कहता है कि मैं कुछ भी मान सकता हूं, मैं ये नहीं मान सकता कि इन्होंने आपको आ, क्या नाम है आ, जातिवाद के नाम पर, और रही सही एक्चुअली उस टाइम पर मैं एक छोटी सी कोशिश करता था दलित समाज के बहुत सारे बच्चों को पढ़ाने की, तो काफ़ी नॉमिनल रेट के ऊपर, जब मैं भी स्ट्रगलिंग फेज में था और मैं नॉमिनल रेट पर उनको पढ़ाता था, तो वो पूरी की पूरी कम्युनिटी आकर खड़ी हो गई। तो वो जो नेता आकर एस सी एस टी एक्ट लगाने की कोशिश कर रहा करवा रहा था दूसरे ग्रुप से, तो उसके ऊपर खुद दबाव पड़ा कि उसी की कम्युनिटी का एक बड़ा सेक्शन मेरे साथ खड़ा हुआ है कि ये जो मास्टर जी जो है ये तो हमारे बच्चों को पढ़ाते हैं, आप ऐसे कैसे कर सकते हैं, और अगर ऐसा ही होता तो कम से कम ये हमारे बच्चों को लगभग फ्री में ना पढ़ा रहे होते।
तो ये जो सिचुएशन है ये एक नहीं दो बार हुई है मेरे साथ। अब ऐसी सिचुएशन में आप सोचकर देखिए, misuse of S C S T, जबकि मैं खुद एक बहुत मेहनत और ये मैंने भुगता हुआ तभी मैं इस चीज को देख पा रहा हूं, या ऐसा बहुत, और गांव देहात में तो और ज्यादा होता है, शहरों में आप इस चीज को महसूस करें या ना करें, गांव देहात में ये बहुत ज्यादा होता है। और जहां पर आमने सामने की एक पॉलिटिकल टसल होती है वहां पर एससी एसटी एक्ट का सबसे ज्यादा मिसयूज होता हुआ आप लोगों को दिखाई देगा। पॉसिबिलिटी पूरी है यहां पर भी। यहां जो सोशल कॉन्फ्लिक्ट एकदम से आग की तरह भड़का है, उस आग की तरह भड़कने में यहां पर कोई बड़ी बात नहीं है, पूरा पूरे तरीके से अजम्पशन है। लेकिन क्योंकि इंडियन सोसाइटी के अंदर अलग-अलग जगह पर आपको ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स मिलेंगी, तो वहां पर ये ग्राउंड लेवल पर पॉलिटिकल और इन सबसे अलग सोशल कॉन्फ्लिक्ट, टिपिकली एक सोशल कॉन्फ्लिक्ट है किसी मिसयूज ऑफ एन एक्ट का। देखिए, एक आदमी तो एक एक्ट को मिसयूज करके निकल लेता है, लेकिन उसका इंपैक्ट जो है वो सोसाइटी के बाकी हिस्सों पर पड़ता है। और कई बार ऐसा देखा गया कि एक बंदे के ऊपर एससी एसटी एक्ट लगा, झूठा एससी एसटी एक्ट लगा, और पता लगा वहां वो जो झूठा एससी एसटी एक्ट का जो कल्प्रेट था वो बाहर निकला और उसने पूरी की पूरी आ, उस कम्युनिटी को टारगेट करना शुरू कर दिया, और क्योंकि वो पीड़ित है एक पर्टिकुलर एक्ट से। तो हम इस लेवल पर यहां पर इसको भी इग्नोर नहीं कर सकते कि एससी और एसटी कम्युनिटी का मामला, लेकिन यहां मतलब एक सोशल कॉन्फ्लिक्ट भी है। सोशल कॉन्फ्लिक्ट का एक अलग लेवल जो है, यानी हमने देखा कि जुडिशियल मैटर किस तरीके से जुडिशियल मैटर किस तरीके से पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट बन गया, और पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट जो लोकल लेवल पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट था और उसके बाद वो नेशनल लेवल पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट हो गया, और नेशनल लेवल पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट के साथ साथ कहीं ना कहीं ये एक सोशल कॉन्फ्लिक्ट का भी एक पार्ट है, जिसके अंदर पूरे तरीके से ये लोग सोसाइटी के मामले में पूरे तरीके से ये लोग सोसाइटी के मामले में यानी सोशल कॉन्फ्लिक्ट मामले में सोसाइटी के मामले में आपस में लड़ चुके हैं ग्राउंड लेवल पर। यहां पर कोई बड़ी बात नहीं है, इसका एक पार्ट रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट भी हो, क्योंकि जिस तरीके से यहां पर दिखाई दे रहा है रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट, रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट में अगर आप देखें यहां पर क्या था ये रिलीजियस, क्या है ये रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट कि Meitei जो है वो हिंदू हैं और जो दूसरी कम्युनिटी है कुकीज वो क्रिश्चियंस है, और ये भी अपने आप में एक अलग ही लेवल का कॉन्फ्लिक्ट होता है। नॉर्मली अगर आप देखोगे पादरी वगैरह जो हैं वो किसी भी लेवल पर सिर्फ और सिर्फ कन्वर्जन के ऊपर फोकस कर रहे होते हैं। ये जो पादरी हैं ये कन्वर्जन के ऊपर फोकस कर रहे हैं बाय हुक और बाय क्रुक। ऐसी सिचुएशन में कई बार क्या होता है कि भाई फोर्सफुल या फोर्सफुल ना होकर लालच दे के या किसी भी मैटर में जब कन्वर्जन करवाया जाता है या जब कन्वर्जन हो रहा होता है, तो ऐसी सिचुएशन में एक कम्युनिटी जिसमें से लोग माइग्रेट कर रहे होते हैं, वो कम्युनिटी जो है उसको एक नेगेटिव एस्पेक्ट या नेगेटिव फॉर्म में ले रही होती है। जब वो नेगेटिव फॉर्म में लेती है तो यहीं से एक कलेश उभर कर आना शुरू हो जाता है। यहां कोई बड़ी बात नहीं है, ये रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट या यूं कहें एक तरीके का कम्युनल कॉन्फ्लिक्ट यहां पर क्रिएट हो चुका, ठीक है। तो आप सोचिए यहां पर अलग-अलग डायमेंशन है, लेकिन जब एक जगह जल रही होती है तो आप सोचकर देखिए, यूरोप से बयान आया कि we are concerned about violence in Manipur. Manipur के अंदर जो वायलेंस हो रही है उससे, उसके ऊपर चिंता हो रही है। हालांकि यहां पर ये यूरोप वालों के ऊपर भी आवा-, आरोप लग रहा है कि अभी खबर आई कि हिंदुस्तान तीन पाकिस्तान के अंदर तीन हिंदू लड़कियों को जो 14 से 18 साल के बीच की हैं फोर्सफुली कन्वर्ट करवा लिया। उसका बाप जो है वो हिंदुस्तान से गुहार लगा रहा है, उनका बाप, लेकिन वो लड़कियों को के ऊपर दबाव इतना है, उनको डरा इतना दिया गया कि तुम्हें मार डाला जाएगा, तुम्हारे खानदान को मार डाला जाएगा, इस्लाम में कन्वर्ट हो जाओ। लड़कियों को इस्लाम में कन्वर्ट करवाने के पीछे का रीजन यही है, आदमी बच्चे पैदा नहीं कर सकता सोसाइटी के अंदर। अगर सोसाइटी की अगली जनरेशन को आना है तो सबसे पहले लड़कियों का मौजूद रहना जरूरी है। उस कम्युनिटी की लड़कियों को गायब कर दो, खत्म कर दो, कुछ भी कर दो या कन्वर्ट करवा लो, वो कम्युनिटी अपने आप खत्म हो जाएगी। ये भी एक तरीके का जेनोसाइड होता है, एक तरीके का नरसंहार होता है, एथनिक क्लिनजिंग कहते हैं। पूरी की पूरी प्रजाति को यहाँ पर समाप्त करने की एक प्रक्रिया कहा जाता है। अब ऐसी सिचुएशन में आप सोचकर देखिए, कम्युनल कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो भी प्रेजेंट है, लेकिन क्या आप में से कोई ये मानने को तैयार है कि Manipur वाले मामले में चाइना जो है वो चुप बैठा होगा? देखिए, ये बिल्कुल सिंपल सी फिलोसफी है कि मतलब फिलोसफी क्या, पूरा तरीका है। प्रॉपरली देखते हैं तो यहां पर इस जगह पर हमें दिखाई देगा वायलेंस हो रहा है, इंडिया के इस हिस्से में वायलेंस हो रहा है, यानी नॉर्थ ईस्ट का वो हिस्सा जहां पर इस टाइम पर कलेश हो रहा है। कोई बड़ी बात नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि चाइना ने इस मामले में इन्वॉल्व, डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है और एकदम से अब वो यहां पर शुरू कर चुका है, लेकिन इतना समझ लीजिए कोई देर नहीं लगेगी यहां पर चाइना की इन्वॉल्वमेंट में। सरकार इसीलिए घबराई हुई है। मेरा ऐसा मानना यह है कि अभी तक कैसे भी मामले में कम्युनल लेवल पर जो वायलेंस है वो इस टाइम पर है, लेकिन सरकार इस मामले में बहुत फूंक फूंक कर कदम रख रही है, क्योंकि पिछले 10 साल से इस इलाके में जो इंसर्जेंसी को खत्म करने के लिए इस सरकार ने काम किया और लोगों को चाइना से दूर किया, म्यांमार से एक सेटलमेंट करी। कोई बड़ी बात नहीं है अगर एक सरकार सरकार एक गलत कदम उठा ले और उस गलत कदम से नाराज होकर यहां एक बवाल क्रिएट हो जाए। उस गलत कदम से नाराज करके ये लोग एक बवाल क्रिएट कर दे और वहां पर वो एक सेक्शन ऐसा खड़ा हो जाए जिसे ये फीलिंग आनी शुरू हो जाए कि उनके साथ ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वो माइनॉरिटी है, मेजॉरिटी है या कुछ भी है, और वो जाकर चाइना का हाथ पकड़ ले। अगर ऐसा हुआ कि वो जाकर चाइना का हाथ पकड़ ले तो वो इंडिया के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक। अभी सरकार चुप क्यों है वो समझिए। सरकार जानती है कि इस टाइम पर माहौल ऐसा है कि विपक्षी दल अपनी गंदी से गंदी राजनीति इस टाइम पर कर रहे होंगे, उन्हें किसी चीज से कोई मतलब नहीं होगा। लेकिन वो सरकार ये भी जानती है अच्छे तरीके से कि जो लोग इस टाइम पर मौजूद हैं, जो लोग इस टाइम पर पॉलिटिक्स में मौजूद हैं, वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा गंदा माहौल क्रिएट करने के मूड में, और वहां पर चाइना का अगर एक तीसरा एंगल आ गया तो आग बुझाए नहीं बुझेगी और न जाने अगले कितने दशकों तक भारत के अंदर दोबारा से इंसर्जेंसी क्रिएट हो जाएगी और Manipur जो है वो एक आग में झुलसता हुआ नजर आए। मेरा इसीलिए मानना है कि सर, ऐसा तो नहीं है कि सरकार चुप बैठी हुई होगी, लेकिन कभी-कभार क्या होता है, क्रिटिकल सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि उसमें आप चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि कई बार करना, किसी आग को बुझाना ज्यादा हानिकारक होता है कंपैरेटिवली आग को जलने देने, क्योंकि हो सकता है आग बुझाने की प्रक्रिया के अंदर ऐसी कोशिश की जाए जिससे आग कहीं और लगे और बहुत बुरी तरीके से झुलस जाए। इसीलिए मेरे को ऐसा लगता है कि सरकार जियो इस जो हमारा अभी भी डोमेस्टिक मैटर है, जो जियोपॉलिटिकल मैटर ना हो जाए और Meitei Meitei या Kuki में से कोई ग्रुप जाकर चाइना की गोद में जाकर ना बैठ जाए। अगर ऐसा हुआ तो उसका सीधा असर यह होगा कि दूसरे फिर ग्रुप्स एक एक करके चाइना की गोद में जाकर बैठते हुए नजर आएंगे और इंसर्जेंसी पीक पर जाती हुई नजर आएगी। फिर दोबारा इसे संभालना एक लंबी चौड़ी प्रक्रिया का असर हो। तो अब यह तो देखना पड़ेगा कि ये कब तक चलेगा और सरकार इसमें क्या करती है, लेकिन सरकार की चुप्पी के पीछे का रीजन जो है वो मैंने आपको बता दिया कि बहुत सारे फैक्टर्स की वजह से और जियोपॉलिटिकल मामला ना हो जाए, इस वजह से मामले को कंट्रोल किए रखना जरूरी है। तो दोस्तों अब तक के इस टॉपिक के ऊपर तो मेरा एक यही एक एनालिटिकल, मतलब एक बहुत ही बाहर का एक पार्ट था, ठीक है। तो इसके ऊपर जो भी आपकी कमेंट हो वो आप आ, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।